नमस्कार, news aaj में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ जुनेद। प्रीति रघुवंशी आत्महत्या मामले में नया मोड़ आ गया है, जिसमें प्रीति के पिता चंदन सिंह ने उदयपुरा कोर्ट में दूसरा परिवाद दायर किया है। इसमें मंत्री रामपाल सिंह और उनकी पत्नी सहित दो पुत्रों के नाम पहले एफआईआर के लिए दिए आवेदन से हटाने की बात कही है। इसके पहले चंदन सिंह ने गिरजेश सहित उसके परिजन पर एफआईआर करने की मांग की थी। प्रीति के पिता चंदन सिंह के दो आवेदन मिलने के बाद अब कोर्ट तय करेगा कि इस मामले की सुनवाई हो या नहीं। इस पर कोर्ट 21 मई को फैसला सुनाएगा। गौरतलब है कि प्रीति ने 17 मार्च को सुबह उदयपुरा में घर में फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली थी। वो पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर रामपाल सिंह के बेटे की शादी कहीं और करने की बात से दुखी थी, जबकि मंत्री के बेटे गिरजेश ने प्रीति के साथ भोपाल के मंदिर में शादी की थी, लेकिन मंत्री ने उसे बहू मानने से इनकार कर दिया था। हालांकि बाद में उन्होंने प्रीति को बहू स्वीकार कर लिया था। भोपाल से ब्यूरो रिपोर्ट, news aaj। इस खबर में इतना ही। आज्ञा दीजिए, नमस्कार।